Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
बातचीत आज होगी बिला तकल्लुफ़ तजज़िए में जो इस वक्त वैक्सीन की सूरत हाल है पूरी दुनिया में और ख़ास तौर पर कनाडा के कॉन्टेक्स्ट में। कनाडा भारत से वैक्सीन क्यों नहीं मांग रहा? पूरी दुनिया से जो वैक्सीन मांगने के लिए कनाडा की कोशिश है, उसकी अनसर्टेनिटीज़ भी ख़बरों में आ रही है, लेकिन भारत से क्यों नहीं मांग रहा? ये अपनी जगह पर एक जुड़ा हुआ अहम सवाल है और इस सवाल की जुड़त है क्या FarmersProtest के सिलसिला में कनाडा की जो पॉलिटिकल एलीट है उन्होंने जो स्टेटमेंट्स दी हुई हैं उस सिलसिले में भी उनकी एम्बेरसमेंट है या एक खिंचाव है? भारत की तरफ से तो किसी किस्म का खिंचाव नहीं है। आज के बिला तकल्लुफ़ तजज़िए में इसके साथ साथ बात होगी FarmersProtest के हवाले से, ये जो millions and millions dollar advertisement पर और प्रोपेगेंडे पर लग रहा है, इसके पीछे क्या एजेंडा है, ये फिर आज मैं बातचीत करूंगा। और फिर अहम बात होगी सदर ट्रंप की इम्पीचमेंट के ट्रायल के हवाले से। फॉर्मर सदर ट्रंप, मुझे यूं कहना चाहिए, मगर किसी भी अमेरिकन प्रेसिडेंट को, चाहे वो अब ना भी प्रेसिडेंट हो तो आप प्रेसिडेंट कह सकते हैं, मगर कोशिश यही है इस इम्पीचमेंट ट्रायल की कि उनसे ये टाइटल भी छीन लिया जाए। आज के बिला तकल्लुफ़ तजज़िए में ये खुल के बातें हम करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं, बिला तकल्लुफ़ में आजकल हम बहुत ही ख़ास मेहमानों को लाते हैं। मेजर गौरव आर्या जी भी इस हफ्ते दोबारा आएंगे, हर हफ्ते आया करेंगे। तारिक फ़तेह जी भी बहुत रेगुलर बेसिस पे हमारे साथ जुड़े होंगे और सन क्रांत सानू जी जो हमारे गरोरा प्रकाशन के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, उनका भी कल एक ख़ास इंटरव्यू आप देखिएगा। चलिए मैं बातचीत शुरू करता हूँ आज के मौजू की तरफ, आज के मुद्दों की तरफ। सबसे अहम मुद्दा है वैक्सीन का, ख़ास तौर पर कनाडा के कॉन्टेक्स्ट में। कनाडा की एक बहुत ही अहम एमपी कंजर्वेटिव पार्टी से, अपोजिशन पार्टी से मिस मिशेल रैम्पल ने एक रोज़ पहले ही कहा है अपने Twitter अकाउंट पे एक वीडियो पोस्ट उन्होंने की कि मैंने मिनिस्टर लिबरल सरकार की अनीता आनंद जी से पूछा कि क्या वैक्सीन के लिए हम मारे मारे जो फिर रहे हैं, क्या हमने प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी से बात की है? तो इस सिलसिला में वो अपना वीडियो क्लिप Twitter पे शेयर करती हैं। हम वही वीडियो क्लिप आज के शो में आपके साथ दोबारा शेयर कर रहे हैं।
Has uh, the minister or the prime minister phoned uh, Prime Minister Modi to ask if we could get vaccines from India?
Well, thank you for that uh, question. I am in uh, regular communication with organizations and countries around the world to secure doses of additional vaccines. Thank you.
Have we phoned Prime Minister Modi?
I personally have not phoned uh, Prime Minister Modi, and I can't speak for anyone else in our government. Thank you.
Does the minister know if the Prime Minister has reached out to the Indian government?
I do not know. Thank you.
She doesn't know. That's frightening.
तो हमारी जो कंजर्वेटिव की एमपी हैं मिशेल रैम्पल, उन्होंने वाज़ेह तौर पर लिबरल पार्टी की मिनिस्टर मिस अनीता आनंद से पूछा कि जो हम एडिशनल वैक्सीन के लिए अभी तक सर्टन नहीं है कनाडा में और एक तरह से मारे मारे फिर रहे हैं और एक बहुत ही अनसर्टेनिटी है, उसके सिलसिला में जब भारत इस वक्त दुनिया की फार्मेसी है, दुनिया में सबसे ज़्यादा जो वैक्सीन है वो भारत में बनी, भारत बहुत सारी कंट्रीज़ को मुफ्त भी दे रहा है और बहुत सारे कंट्रीज़ भारत से बाई भी कर रहे हैं। तो पूछती हैं कि नरेंद्र मोदी प्राइम मिनिस्टर से आपकी गवर्नमेंट की बात हुई? उन्होंने मिनिस्टर अनीता आनंद ने कहा कि नहीं बातचीत हुई। ये बहुत बड़ी खबर है जो कनाडा के सोशल मीडिया पर और जो मुख्तलिफ पॉलिटिकल सर्कल्स में डिबेट हो रही है उसमें ये चल रही है। एक और एमपी रिजाइना से ताल्लुक़ रखते हैं स्टैनले वारन, उन्होंने भी इस सिलसिला में ट्वीट की और उन्होंने मिस मिशेल रैम्पल की ट्वीट को रीट्वीट विद कमेंट करते हुए ये लिखा, ये देखिए स्क्रीन पे, वो कहते हैं great question Michelle Rempel, we should be building on former Prime Minister Harper and Prime Minister Modi's positive and collaborative relationship. बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट है दो तीन लाइनों में जो एमपी वॉरेन स्टैनले ने कहा। उन्होंने कहा कि हमें जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर स्टीफन हार्पर का जो तल्लुक था प्राइम मिनिस्टर मोदी और भारत के साथ, हमें उस तरह अब अपने तल्लुकात इस्तवार करने चाहिए। बहुत ही बड़ा मैसेज है, बहुत ही अहम मैसेज है। सिर्फ वैक्सीन की बात नहीं उन्होंने की, उन्होंने कहा good question Miss Michelle Rempel, हमें उस तरह इस्तवार करने चाहिए भारत के साथ तल्लुक जिस तरह हुआ करते थे। यानी इसका मतलब सिर्फ वैक्सीन में नहीं है, यानी जो डीरेल हो रहे हैं कनाडा इंडिया रिलेशन, इसके बारे में एमपी वॉरेन ने बहुत खुल के बात की है। सोचने की बात है कैनेडियन पॉलिटिशियंस के लिए। हम इस पर और भी शो करेंगे और इंग्लिश में भी हमारे शो इस हफ्ते इस इशू पर सामने आएंगे। अब हम एक और अहम देखते हैं स्क्रीनशॉट नेशनल पोस्ट का। नेशनल पोस्ट ने अपनी खबर में रेक्स मर्फी एक बहुत ही जिसे कहते हैं क्रेडिबल सीजन्ड जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने लिखा कि this is the worst Canadian government ever. Can there be any question? The country is in economic crisis. The House of Commons is a movie theater. We are shamed in the international community, and the list goes on. Rex Murphy, Canada की लिखत की दुनिया में, पत्रकारी की दुनिया में, जर्नलिज्म की दुनिया में एक बहुत ही क्रेडिबल नाम है, बहुत ही सीजन्ड जर्नलिस्ट हैं, बहुत ही बढ़िया राइटर हैं। उन्होंने अपने इस आर्टिकल ओपैड की जो हेडलाइन दी और जो उसकी सब टाइटल है वो पूरी कहानी बयान कर देती है। Sadly what he said, that is the scenario here in Canada. मैं इसके बारे में खुल के कहा करता हूँ कि अनफॉर्चुनेटली वो एक हमारा पंजाबी का हिंदी का एक शब्द है छोकर खेड़। इस वक्त जो कनाडा की पॉलिटिक्स है वो छोकर खेड़ बनी हुई है। अब मैं क्या कहूँ, I am not a age racist guy कि मैं खुद अब उम्र में बड़ा होता जा रहा हूँ, छोटी उम्र के जो पॉलिटिशियंस हैं मुझे पसंद नहीं, मगर बाज़ औक़ात अमेरिका में अब बड़ी उम्र के पॉलिटिशियंस ही आए हैं ना, 78 ईयर के प्राइम प्रेसिडेंट बाइडन है, अब वहाँ पर भी अब छोकर खेड़ होना शुरू हो चुकी है। इससे उम्र का कोई तल्लुक नहीं होता। जो इमेच्योर रवैया है वो है असल में सारा खेल तमाशा, और ये एक प्रॉब्लम इस वक्त चल रहा है। छोकर खेड़ सिर्फ उम्र से तल्लुक नहीं रखती, चाहे कनाडा में हो चाहे अमेरिका में हो, उस पर हम बात थोड़ा आगे चल कर करेंगे। बहुत ही चैलेंजिंग समय है हम कैनेडियंस के लिए। इस कोविड क्राइसिस ने जब हम यहाँ तक वैक्सीन के ज़माने में आए, एक इतनी बड़ी इंटरनेशनल एम्बेरसमेंट जिसका हमें सामना करना पड़ रहा है। हमारे दो कैनेडियन चाइना की मॉन्स्टर रजीम के हाथों यरगमाल बने हुए हैं, बाकायदा हॉस्टेज हैं, और हम वैक्सीन उनसे लेने की भी बात सोच रहे हैं और भी बहुत कुछ ले रहे हैं चीन से। और भारत जिसके साथ इतनी दोस्ती, भारत जिसने कभी भी कनाडा का बुरा नहीं चाहा, यहाँ पर भारत के ख़िलाफ़ बैठकर साजिशें होती हैं और फिर भारत फिर अपनी ओपन जो आर्म्स लेकर बैठा हुआ है कि कैनेडियंस को जहाँ कहीं ज़रूरत होगी हम देंगे। एक दुनिया की सबसे बड़ी फार्मेसी है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से लेकर यूएनओ तक, और दुनिया का कौन सा मुल्क है जो भारत की जो एक बड़ी फार्मेसी की हैसियत को नहीं मानता। लेकिन कनाडा इस तरफ इसलिए नहीं आ रहा कि एक एम्बेरसमेंट है। फार्मर्स के जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं उस सिलसिला में कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर ने, न सिर्फ प्राइम मिनिस्टर ने, अपोजिशन लीडर्स ने भी, बशमूल Conservative Party, including Conservative Party and एनडीपी तो खैर है ही है, मिस्टर जगमीत सिंह तो लगता ही नहीं है कि कनाडा की किसी फेडरल पार्टी के हेड हैं, वो तो लगता है एक ही उनका पर्सनल वेंडेटा है, anti India, anti India, anti India, anti India. मैं एंटी और एंटाई को दो मुख्तलिफ प्रोनाउंसिएशन में इसलिए बयान कर रहा हूँ ज़ोर देने के लिए कि अनफॉर्चुनेटली ये हमारी छोकर खेड़ है पॉलिटिक्स की, जो इस हद तक आगे जा चुकी हुई है। अब भारत में हमने जो देखा, जो भी भी चल रहा है प्रोटेस्ट, उसमें जो इंसरेक्शन हुई, डेमोक्रेसी पर जो हमला हुआ, फार्मर्स जो इनोसेंट फार्मर्स हैं, मैं उनकी कदर करता हूँ, उनकी आड़ में हज़ारों लोग FarmersProtest को अब हाईजैक कर चुके हुए हैं। वो है भारत की सूरत। और यहाँ ये सूरत हाल है, सुपर बॉल कल की ही दास्तान है, मिलियंस एंड मिलियंस डॉलर का एड छपता है आ, सुपर बॉल के लिए, वो वीडियो एड था जो चलता है और उसमें क्या ड्रामा नहीं किया गया। हैरत होती है कि ये फार्मर्स का कॉज है, मिलियंस एंड मिलियन डॉलर्स इनको दे रहे हैं, एलेजडली रिहाना और इस तरह की जो सेलिब्रिटीज़ हैं जिनको कुछ पता नहीं दुनिया की पॉलिटिक्स का, भारत के ए बी सी का नहीं पता, वो ये ट्वीट्स उनकी जो लॉबिंग फर्म्स हैं उनकी ट्वीट्स आ रही हैं और ऑफ कोर्स उसमें भी allegedly millions and millions dollar involve हैं। कौन है इसके पीछे? चीन है इसके पीछे, पाकिस्तान किसी हद तक इसके पीछे हो सकता है, उसके पास अब इतना पैसा भी नहीं रहा, लेकिन हर 10-20 मिलियन डॉलर तो वो भी खर्च कर ही देंगे अपने प्रोपेगेंडे के लिए। लेकिन ये 10-20 मिलियन डॉलर से बहुत आगे का खेल जा चुका हुआ है। ये जो यहाँ पर बैठे हुए हरकतें कर रहे हैं, मजाक बना रहे हैं FarmersProtest को भी, अपनी तरफ से मिलियंस एंड मिलियंस डॉलर खर्च कर रहे हैं, खालिस्तान की बात कर रहे हैं, आवाज़ उठा रहे हैं। वहाँ पे खालिस्तान का कुछ नहीं होना हुआ ना, ये मैं आपको दावे से बता सकता हूँ। भारत में जो इनकी अपनी सरकारें थी जिनके साथ ये एक्सट्रीमिस्ट उस वक्त नहीं एग्री करते थे, अब करते हैं एग्री कांग्रेस की, उस ज़माने में कुछ नहीं हुआ। अब तो बहुत मजबूत सरकारें हैं और जब ये सरकारें आइंदा ना भी रहेंगी तो भारत बहुत और तरफ जा रहा है। लेकिन ये अपना खेल तमाशा यहाँ पे बैठ के कर रहे हैं। कुछ लोग हैं जिनके हाथों में ये सारी बदमाशी है, जो मिलियंस एंड मिलियंस डॉलर की मैनूवरिंग कर रहे हैं। ये कुछ लोग हैं, चंद लोग हैं, उन्होंने सबको बेवकूफ़ बनाया हुआ है। और जो बेचारे वहाँ पे फार्मर्स बैठे हुए हैं वो परेशान है, वो इनसे भी परेशान अब हो रहे हैं, क्योंकि उनको पता चल रहा है कि उनका कॉज जो भी था वो भी अब ख़त्म हो रहा है। उनको गलत Propaganda किया गया, उनको बिल्स के बारे में गलत बताया गया। जो फार्मर्स बिल हैं वो अगर कोई भी पढ़ ले उसको, वो फार्मर्स के एक्चुअली हक में हैं। लेकिन बदकिस्मती से भैंस के आगे बीन कौन बजाए वाली सूरत हाल इस वक्त बनी हुई है। मगर उन फार्मर्स के लिए ये सोचने की बात ज़रूर है कि उनका तो वहाँ पर वही होगा जो भारत की डेमोक्रेसी में है, वो वहाँ का ही।
पार्ट एंड पार्सल हैं, उनको कुछ नहीं होगा वहाँ पे, वो उसी तरह ही अपनी ज़िंदगियाँ चलाते रहेंगे, मगर वो इनके हाथों, ये जो एक्सट्रीमिस्ट हैं, जो मिलियंस एंड मिलियंस डॉलर का धंधा कर रहे हैं, इनके हाथों वो बेचारे जैसे होता है ना पुतली तमाशा बने रहेंगे। ये है सूरत हाल वहाँ पे। जब ये रिहाना के और इन लोगों के ट्वीट आए और उस पर फिर अक्षय कुमार जी और क्रिकेटर तेंदुलकर जी ने जो फिर ट्वीट्स दिए, वो वो उनका एक भारतीय हक था, उनकी बहुत ही समझ बूझ थी, उन्होंने अक्ल से बात की। अगरचे वहाँ पे जो अपोजिशन के लोग हैं वो उनके ख़िलाफ़ ही बातचीत कर रहे हैं। इस सिलसिले में एक इंडिपेंडेंट एमपी हैं मिस राणा, उन्होंने बात की भारत के मीडिया में और हम शुक्रिया के साथ, कर्टसी के साथ, ए एन आई की कर्टसी के साथ हम एक छोटा सा वीडियो क्लिप उनका यहाँ पे पेश करते हैं।
मुझे लगता है जो नेशनल हीरोज़ हैं उन्हें किसी को प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है, वो देश के हित में या देश के विरोध में। जब वो कोई स्टैंड ले रहे हैं, लोकतंत्र है, हम लोकतंत्र के नाते हम अपनी राय, अपना बयान, अपना ट्वीट हम कभी भी कर सकते हैं। बीइंग अ सेलिब्रिटी और बीइंग अ इंडियन, हमें उतनी फ्रीडम ये संविधान के अंतर्गत दी हुई है कि उसके ऊपर कोई रोक नहीं लगा सकता। अगर किसी ने उस ट्वीट के क्रॉस में अगर किसी पे गुना दाखिल करते हैं तो मुझे लगता है वो खुद एंटी हैं ये देश के, वो हित में नहीं बात कर रहे हैं।
मिस नवनीत राणा ने अच्छी बात की, उन्होंने कहा कि अगर उन सेलिब्रिटीज़ ने, अक्षय कुमार हों, तेंदुलकर जी हों, अगर उन्होंने ट्वीट्स दी हैं तो वो भारत के हीरो भी हैं और भारत के सिटीजन्स भी हैं, उनके पास हक है। अब ये कहना कि उन्होंने ट्वीट क्यों दी, उनका हक नहीं बनता था, ये अब सारे एक्सट्रीमिस्ट उनके पीछे पड़े हुए हैं, भाई क्यों? आप अपनी बात कर रहे हैं ना। एक्सट्रीमिस्ट दुनिया के अब यही चाहते हैं, चाहे फार लेफ्ट के एक्सट्रीमिस्ट हों, इस्लामिस्ट हों, चाहे और तरह के एक्सट्रीमिस्ट हों, उनका यही कहना होता है कि जो बात हम कहेंगे बस वही चलेगी। भाई हम आपकी बात सुन रहे हैं, आप अपनी बात करें, तमीज़ से करें, अक्ल से करें, हमारी बात भी आप सुनें, तमीज़ से सुनें, अक्ल से सुनें, बस यही डायलॉग होता है। ये डायलॉग ख़त्म करना चाहते हैं आप दुनिया से, नहीं ख़त्म होगा ये। माइंड योर लैंग्वेज. ये मैं इसलिए आपको कह रहा हूँ कि जो मिस नवनीत राणा कह रही हैं वो बिल्कुल दुरुस्त है इस हद तक बात कि हक है उनको। आप ये कहना कि क्यों कर रहे हैं, भाई वो कर रहे हैं, उनकी उनकी ओपिनियन है, आप अपनी ट्वीट कर रहे हैं, करते रहें। बहरहाल इस वक्त बहुत ही डिवाइडिंग वर्ल्ड में जैसे हम जी रहे हैं, यहाँ पर डिवीजन बढ़ती चली जा रही है इन्हीं एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स की वजह से। अब जो भारतीय डायस्पोरा, असल में जो भारतीय डायस्पोरा है वो बाहर आना शुरू हो रहा है, वो आ रहा है यहाँ टोरंटो में भी, एडमिंटन में भी, रजाइना में भी और वैंकूवर में भी, अमेरिका में भी बाहर आ रहा है। वो ये कह रहे हैं कि इनफ is enough. अभी आ, कल ही की बात है, एक बहुत बड़ी रैली, कार रैली वैंकूवर में भारतीय डायस्पोरा ने की। उन्होंने कहा जो तिरंगा का अपमान हुआ था वहाँ पर दिल्ली में, हम उसके ख़िलाफ़ हैं, जहाँ कहीं भी होगी तिरंगा की बेहुरमती हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। ये उनका हक है कहने का, वो कार रैली लेकर निकले। मैं एक वीडियो क्लिप जो वैंकूवर में हुआ उसके हवाले से आपके साथ शेयर करता हूँ। तो ये है सूरत हाल। अब यहाँ पर जो डिविसिवनेस बढ़ाई एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स ने, उस पर भारतीय डायस्पोरा भी सामने आ रहा है और आवाज़ उठा रहा है और खुल के कह रहा है कि हम इस तरह की इंसल्ट, बेहुरमती, अपमान नहीं बर्दाश्त करेंगे। बिल्कुल उनका भी ये हक है आवाज़ उठाने का। एक्सट्रीमिज़म बढ़ती चली जा रही है, जहालत बढ़ती चली जा रही है। इस एक्सट्रीमिज़म और जहालत के ख़िलाफ़ उठ के खड़ा होना होगा। जब ख़िलाफ़ होने की बात होती है तो हम यहाँ पर आखिर में आज के तजज़िए में ज़रूर बात करेंगे इम्पीचमेंट का जो ट्रायल शुरू हुआ है यूएस में प्रेसिडेंट ट्रंप के ख़िलाफ़, फॉर्मर प्रेसिडेंट ट्रंप के ख़िलाफ़, वो अपनी जगह पे बहुत ही फ़नी है। स्क्रीनशॉट आप यहाँ पे स्क्रीन पे एक देख रहे हैं, इंटरेस्टिंग सिचुएशन है। कहते हैं कि Trump lawyers urge he did not incite riots by saying fight like hell. ये ट्रंप के लॉयर्स कह रहे हैं, ये मैं इनसे एग्री करता हूँ। और फिर ये कहते हैं कि brief filed before Trump's impeachment trial claims that his speech urged those gathered to be peaceful.
जो ट्रंप के लॉयर ने ये कहा है कि वो बिल्कुल जब प्रेसिडेंट ट्रंप ने ये कहा था कि आप पीसफुली जाइए, बात करिए, उसकी कोई ये बात नहीं करते। लेकिन वही बात जो मैं अभी पीछे कर रहा हूँ, अनफॉर्चुनेटली नैरेटिव ये हो चुका है कि जो हम सोचते हैं एक्सट्रीम एलिमेंट्स का, एक्सट्रीमिस्टों का, और वो ये बढ़ गए हैं दुनिया में काफ़ी, कि जो हम सोचते हैं सिर्फ वही सोच है, दूसरी सोच की कोई गुंजाइश नहीं है। दूसरी सोच जो है वो मुकम्मल तौर पर आउटलॉ है, वो सुनी नहीं जाएगी और उसकी कोई स्पेस नहीं उसको मिलेगी। प्रेसिडेंट ट्रंप का Twitter उनकी प्रेसिडेंसी के दिनों में बंद कर दिया गया। ये जो सोशल मीडिया है, ये कहने को सोशल मीडिया जिसका काम ये था कि ये सोशलाइजेशन के लिए काम आता था, उस पर ख़ुद ही इन्होंने पॉलिटिक्स को चलाई, ख़ुद ही इन्होंने पैसा कमाने के लिए इलेक्शंस की मुहिम में तमाम सोशल कंपनियों ने चलाई, सोशल मीडिया की कंपनियों में। अब ये सोशल मीडिया की कंपनियां डिविसिव मीडिया बन चुकी हुई हैं। बहरहाल ये भी एक रियलिटी अपनी जगह पे चल रहा है और अभी तो ये चंद साल से ये सब कंपनियां दुनिया में हमारे सामने आई हैं। आइंदा कुछ सालों में हो सकता कुछ और कंपनियां आएँ, क्या शक्ल बने ये तो आइंदा आने वाले दिनों, सालों, महीनों में पता चलेगा। लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है, प्रेसिडेंट ट्रंप के ख़िलाफ़ इम्पीचमेंट का ट्रायल चल रहा है और इस ट्रायल में कम अज़ कम रिपब्लिकन के 17 यानी 17 सेनेटर्स को ख़िलाफ़ जाना चाहिए प्रेसिडेंट ट्रंप के, तभी इम्पीचमेंट होगी। लेकिन लग रहा रहा है कि पाँच के करीब उनके ख़िलाफ़ जाएंगे, जिसमें लिज चैनी एक अहम नाम है, मिच मैकॉनल एक अहम नाम है, आ, बाकी नहीं जाएंगे। इम्पीचमेंट तो नहीं होगी, लेकिन प्रेसिडेंट ट्रंप के ख़िलाफ़ Propaganda होगा, रिपब्लिकन के ख़िलाफ़ Propaganda होगा, रिपब्लिक रिपब्लिकन पार्टी और डिवाइड होगी। ये है सूरत हाल वहाँ पर। लेकिन इस वक्त नैरेटिव की दुनिया में जिसके हाथ में जो गेंद है वो उसी गेंद से खेलना चाहता है और ये चाहता है कि दूसरे का गेंद नज़र ही ना आए। बस सिंपल ये खेल तमाशा है। ख़ास तौर पर एक्सट्रीमिस्ट जो ये तबके हैं, ये तो अब बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीमिज़म की तरफ जा रहे हैं। ये किसी सूरत भी दूसरे की बात सुनने को तैयार नहीं होते। हमारा शो ऑन एयर जाता है तो ये सारे एक्सट्रीमिस्ट टूट पड़ते हैं कि भाई ये आ, किसी सूरत हम इसको नहीं चलने देंगे। लेकिन आफ्टर ऑल कब तक ये अपनी बदमाशियां चलाते रहेंगे? ये नहीं चलेगा। आपकी बात हम सुनते हैं, आपको भी हमारी बात सुनना होगी। आज के बिला तकल्लुफ़ तजज़िया ताहिर गोरा के साथ देखने और सुनने का बहुत शुक्रिया।
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.